नमस्कार। राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Bihar Patna में आपका स्वागत है। तो बच्चों, हम लोग वर्ग सात अमृता भाग दो का प्रथम पाठ वंदना को पढ़ रहे थे। वंदना का अर्थ ही होता है कि किसी भी कार्य करने से पहले वंदना हम लोग करते हैं। किसी पाठ को शुरू करने से पहले वंदना करते हैं कि यह कार्य जो है, यह जो भी हमारे द्वारा किया जा रहा है, पहले अपने आराध्य, अपने प्रभु का मनन करते हुए और यदि इस कार्य को करते हैं तो कार्य अच्छी तरह से संपन्न होता है। यहाँ सर्वधर्म समभाव को लेकर के इस कार्य को किया जा रहा है कि वंदना से शुरू करें और उस कार्य को बढ़ाने में बहुत ही आनंद एवं मदद मिलती है। तो उस पहले देखें कि हमारे जो श्लोक आए उसका अर्थ देखें, श्लोक के अर्थ के साथ साथ भावार्थ, व्याख्या, उसके बाद भावार्थ देखें, व्याकरण का कुछ भाग देखें जिसमें संधि विच्छेद, विसर्ग संधि और दीर्घ संधि इस तरह से था। उसके बाद में लट लकार, एक वचन का प्रयोग, चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग, ये सब हम लोग देखें। अब चलते हैं पाठ की अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न उत्तराणि लिखत, उत्तर लिखें। उत्तराणि लिखत, उत्तर लिखें। पांच प्रश्न दिए हुए हैं। पहला है, शिवस्य प्रसादात किम मिलति? शिव के प्रसाद से, शिव की कृपा से क्या मिलता है? दूसरा, कस्य कोपने विपत्ति लभ्यते? किसके क्रोध करने पर विपत्ति प्राप्त होता है या किसके कोपभाजन होने पर विपत्ति आता है? तीसरा है, जगत कीदृशम अस्ति? यह जो संसार है वह कैसा है? जगत संसार कैसा है?
संसारस्य विनाशं कः करोति? और संसार के विनाश कौन करता है? संसारस्य यह षष्ठी विभक्ति है, संबंध काके की, बालकस्य संसारस्य, इस तरह से। और एक बात हम लोग गौर करेंगे कि जितने भी प्रश्न आ रहे हैं सब के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह लगा हुआ है। प्राणिनाम पालनम कः करोति? प्राणियों का पालन कौन करते हैं? तो ये पांच प्रश्न हैं और पांचों का उत्तर एक एक हम लोग देखेंगे और देंगे और अभ्यास करेंगे। पहला है शिवस्य, शिवस्य प्रसादात् किम मिलति? शिवस्य प्रसादात् किम मिलति? शिव के प्रसाद से, शिव के कृपा से क्या मिलता है? तो उत्तर शिवस्य प्रसादात् संपत्ति मिलति। शिवस्य प्रसादात् संपत्ति मिलति। तो बच्चों यहाँ देख रहे हैं कि सिर्फ किम जहाँ है वहाँ पर आपको इसका जो अर्थ है या इस वाक्य को जो उत्तर है वह वही वही भरना, बाकी सब वही रहेगा। जैसे शिवस्य तो नीचे शिवस्य, प्रसादात प्रसादात, किम आ गया, यही प्रश्न है। किम क्या मिलता है? संपत्ति ही, और मिलती मिलती। इसी तरह से सभी प्रश्न हल होंगे। कस्य कोपने विपत्ति लभ्यते, यहाँ कस्य के सामने भराएगा। देखिए कस्य यहाँ हो गया शिवस्य, कस्य के स्थान पर क्या हो गया? शिवस्य। कोपने कोपने रह गया, विपत्ति विपत्ति ही रह गया और लभ्यते लभ्यते रह गया। SANSKRIT में प्रश्न उत्तर करना कोई कठिन बात नहीं, लेकिन हमें समझना होगा, हमें समझना होगा कि कहाँ पर इसका उत्तर दिया जाए और कौन सा शब्द चयन करें। कस्य तो षष्ठी विभक्ति है, शिवस्य तो शिवस्य कोपने विपत्ति लभते। किसके क्रोध करने पर विपत्ति आता है? तो शिव के क्रोध करने पर विपत्ति आता है। तीसरा है जगत कीदृशम अस्ति, यहाँ कीदृशम में भराएगा, जगत के जगह पर जगत रह गया, अस्ति के जगह पर अस्ति रह गया, और जो प्रश्नवाचक चिन्ह है वो पूर्ण विराम में बदल जाएगा। जगत कैसा है, तो अब कैसा के जगह पर देना है कि सुंदर है, जगत रम्यम अस्ति। जगत क्या है? सुंदर है, सुखद है, जगत रम्यम अस्ति।
चौथा है संसारस्य विनाशं कह करोति। सिर्फ कह के कह जहाँ पर है वहाँ पर ही उसका उत्तर प्राप्त होगा। संसारस्य के जगह पर देख रहे हैं संसारस्य विनाशम विनाशम, कह के जगह पर क्या है? विश्वरूप। कौन है? विश्वरूप परमात्मा। संसारस्य विनाशम विश्वरूपः परमात्मा करोति। संसार का विनाश विश्वरूप परमात्मा करते हैं। कितना आसान है, सिर्फ कह, जहाँ पर प्रश्नात्मक शब्द आए उसी को सिर्फ निकालना है। अब देखिए प्राणी नाम पालनम कह करोति में सब रह जाएगा, कह सिर्फ अलग हो जाएगा। प्राणी नाम पालनम कह करोति, प्राणी नाम को प्राणी नाम ही लिखा गया है, पालनम पालनम ही है और करोति करोति ही है। कह के जगह पर क्या आ गया? परमात्मा। प्राणी नाम पालनम परमात्मा करोति। तो कितना आसान है, यदि हम थोड़ा सा ध्यान दें तो प्रश्न उत्तर को अच्छी तरह से बना सकते हैं। प्राणिनम पालनम परमात्मा करोति, प्राणियों का पालन कौन करते हैं? परमात्मा करते हैं। तो देखते हैं फिर अगले प्रश्न। सुमेलितम कुरुत, सुमेलित करें मतलब एक तरफ जो दिया हुआ एक दो तीन चार पाँच छः, उधर दिया हुआ है छः, और इसको मिलाना है। कौन किससे मेल करता है, जो आप पहले पढ़ चुके हैं श्लोक में उसी के अनुसार मिलाइएगा कि किसका क्या विलोम है या किस तरह से मिल रहा है। तो मानिए कि विलोम निकालना है, उल्टा, विलोम का मतलब उल्टा, विपरीतार्थक। तो सुखम, सुखम है, अब उसमें खोजेंगे, उधर लिखा हुआ संपत्ति, सत्यम, ग्रहणम, विपत्ति, कोपनम, जन्म, दुखम, प्रसाद, मिथ्या प्रसाद, मिथ्या दानम, विनाश। अब इस तरह से देखो कि सुखम का उल्टा क्या है। तो हम लोग खोजते हैं कि सुखम का उल्टा कौन है, तो देखिए कौन है उसमें, सुखम दुखम। सुखम का उल्टा क्या हो गया? दुखम। तो सुमेलित हो गया, एक का चार में सुमेलन किया गया। सत्यम, अब देखिए सत्यम मतलब सत्य और मिथ्या मतलब झूठ।
तो सत्य का क्या होगा? मिथ्या। सच का झूठ। विपत्ति, विपत्ति का उल्टा क्या होगा? संपत्ति। विपत्ति का उल्टा संपत्ति। जन्म, अब जन्म का खोजिए कहाँ है? विनाश। जन्म का मतलब जन्म लेना, विनाश का मतलब समाप्त हो जाना, तो जन्म का उल्टा विनाश। प्रसाद मतलब कृपा, कोपनम क्रोध, कृपा का क्या होगा? क्रोध। प्रसाद कोपनम। अब बच गया दानम और ग्रहणम। दानम देना और ग्रहणम ग्रहण करना, तो दानम का क्या हो गया? ग्रहणम। तो इस प्रकार हम लोग देखें कि सुमेलित किए कि सुखम का दुखम, संपत्ति का विपत्ति, इस तरह से हम लोग आसानी से बना सकते हैं, सुमेलन कर सकते हैं यदि प्रश्नों को समझे तब। देखते हैं अगला प्रश्न, रिक्त स्थानानि पूरयत, रिक्त स्थानों को भरें। अब यहाँ देखिए समझना होगा, शिवाय नमः होगा कि न नमा नमामि, दो ही चीज देखना है, नमः नमामि। इस दूसरा में है नमः, अब नमः में गणेशम होगा या गणेशाय, गणेशः या गणेशाय। तीसरा है नमः, इसमें भी नमः है, सरस्वती या सरस्वत्यै, सरस्वती या सरस्वत्यै। चौथा है जगदीशम नमामि या नमः। पांचवा मातरम नमः या नमामि, मातरम के साथ क्या लगाएंगे? नमः या नमामि। छठा है स्मरामि, कृष्णम कृष्णाय, स्मरामि कृष्णम कृष्णाय। फिर सातवां है नमः, सातवां क्या है? नमः तस्मात् या तस्मै। तो एक एक करके हम लोग रिक्त स्थान को पूर्ति करेंगे। ध्यान देंगे कि शिवाय यह चतुर्थी विभक्ति है, तो चतुर्थी विभक्ति के साथ क्या लगता है? नमः, शिवाय नमः। तो दूसरा जो है इसमें ढूंढ लीजिए कि क्या होगा, गणेशम या गणेशाय। तो चतुर्थी विभक्ति के साथ क्या होता है? नमः गणेशाय। क्या इस जगह होगा? गणेशाय नमः, गणेशाय नमः। अब फिर नमः है, इसमें क्या देंगे भाई?
सरस्वत्यै, चतुर्थी विभक्ति सरस्वत्यै नमः, सरस्वत्यै नमः। अब है जगदीशम, देखिए यहाँ चतुर्थी विभक्ति नहीं है तो क्या हो जाएगा? नमामि, जगदीशम नमामि। अब यहाँ मातरम, इसमें क्या हो जाएगा? जगदीशम में जब नमामि है तो मातरम में भी नमामि, मातरम नमामि। फिर है स्मरामि, तो यहाँ भी हो जाएगा कृष्णम स्मरामि, कृष्णम स्मरामि। फिर सातवां है तस्मै नमः, तस्मै नमः। तो ऊपर से फिर देखिए कि शिवाय नमः, गणेशाय नमः, सरस्वत्यै नमः, तस्मै नमः। अब जहाँ जहाँ अनुस्वार आ रहा है जगदीशम नमामि, मातरम नमामि, कृष्णं स्मरामि। तो इस तरह से हम लोग आसानी से नमः और नमामि का प्रयोग कर सकते हैं। पुनः चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो बच्चों, हम लोग संस्कृते अनुवादम कुरुत, Sanskrit में अनुवाद करें। पहला है वह पिता को प्रणाम करता है, वह पिता को प्रणाम करता है। दूसरा, वे दोनों धन प्राप्त करते हैं। वे सब सत्य बोलते हैं। तुम वेद पढ़ते हो। देवता को नमस्कार है, देवता को नमस्कार है। देवाय, यहाँ देवता को क्या हो जाएगा? देवाय। तुम दोनों विद्यालय जाते हो, तुम दोनों विद्यालय जाते हो। तुम लोग कार्य करते हो। तो यहाँ हम लोग देखते हैं वह हो जाएगा सह, वे दोनों, वे दोनों के साथ में क्या होगा? तौ। वे सब, वे सब हैं तो वे सब के साथ क्या हो जाएगा? ते। तो इस तरह से देखिए, वह पिता को प्रणाम करता है, सह पितरम प्रणमति, वह पिता को प्रणाम करता है, सह पितरम प्रणमति। वे दोनों मतलब तौ, सह के बाद तौ, वे दोनों क्या करते हैं? धन प्राप्त करते हैं। धनम प्राप्नुवन्तः, तौ धनम प्राप्नुवन्तः।
वे सब ते, सह तौ ते, वे सब के क्या होता है? ते सत्य बोलते हैं, सत्यम वदंती, सत्यम वदंती। ये तीन वाक्यों में देख रहे हैं कि प्रणमति, प्राप्नुवन्तः और यहाँ वदंती। सह के साथ क्या होता है? जिसे पढ़ना को ले लें तो सह पठति, तौ पठतः और ते पठंती। अब तुम वेद पढ़ते हो, त्वम के साथ क्या होगा? त्वम वेदम पठसी, तुम वेद पढ़ते हो, त्वम वेदम पठसी। तुम पुस्तक पढ़ते हो, त्वम पुस्तकम पठसी। देवता को नमस्कार है, देवाय नमः। चतुर्थी विभक्ति में क्या लगता है? नमः। देवाय नमः, शिवाय नमः, गणेशाय नमः। इस तरह से वाक्य बनता है। तुम दोनों, जुवाम, त्वम मने तुम, जुवाम मने तुम दोनों, जुवाम विद्यालयम गच्छथ। तुम के साथ हो गया क्या? पठसी, और तुम दोनों रहेगा तो हो जाएगा क्या? जुबाम पठथ। यहाँ है जुबाम विद्यालयम गच्छत। तुम लोग, यूयम, यूयम में क्या लगेगा? यूयम कार्यम कुरुथ। तब सी थ थ ती तह अंति सी थ थ, इतना ही प्रयोग हुआ है। सह के साथ देख रहे हैं प्रणमति, तव के साथ प्राप्नुवन्तः और ते के साथ अंति, त्वम के साथ पठसी, जुबाम के साथ यदि रहेगा तो पठथ और यूयम के साथ पठत। इस तरह से हम लोग देखें कि किस तरह से किसका अनुवाद कैसे होगा। यह बहुत सरल है। तो देखते हैं वाक्यानि रचयत, वाक्य बनाएं, वाक्य की रचना करें। पहला है गच्छामि, दूसरा है यूयम, तीसरा विद्यालयात्, चौथा देवम और पांचवा वृक्षेषु। तो पहले इसको समझते हैं कि गच्छामि जो है, जब भी इसका कर्ता होगा तो अहम होगा। गच्छामि के साथ जब भी लगेगा तो क्या होगा? अहम होगा। और अहम गच्छामि, अहम पठामि, अहम वदामि, इस तरह से वाक्य होता है। तो हम देखते हैं कि किस तरह का, का कैसे बनेगा। गच्छामि, अहम विद्यालयम गच्छामि, मैं विद्यालय जाता हूँ। अहम विद्यालयम गच्छामि, मैं विद्यालय जाता हूँ। यूयम, यूयम गृहम गच्छत, यूयम के साथ क्या लगा है? गच्छत। त्वम के साथ क्या लगता था? गच्छसि। जुवाम के साथ गच्छथ और यूयम के साथ गच्छत। विद्यालयात विद्यालय से। छात्रः विद्यालयात आगच्छति, विद्यार्थी जो है विद्यालय से आता है। देवम अहम देवम स्मरामि, देवम है द्वितीय विभक्ति में, इसलिए स्मरामि। अहम देवम स्मरामि, अहम के चलते हो गया स्मरामि। वृक्षेषु सप्तमी विभक्ति, वृक्षेषु वृक्षेषु फलानि सन्ति, पेड़ में फल हैं, बहुवचन है। वृक्षेषु फलानि सन्ति, पेड़ में या पेड़ों में फल हैं। तो हम लोग समझ गए कि इस तरह से इसका वाक्य निर्माण हुआ। तो वाक्य निर्माण करने के लिए जिस तरह से आपके पुस्तक में दिया हुआ है, आप घर पर भी इसका अभ्यास कर सकते हैं कि अहम पठामि, अहम पठामि, आवाम पठावः, वयं पठामः, सः पठति, तौ पठतः, ते पठन्ति, त्वं पठसि, युवां पठथः, यूयं पठथ। इसी तरह से इसमें है। वो फिर देखते हैं आगे। संधि विच्छेदं कुरुत, संधि विच्छेदं कुरुत। अब संधि विच्छेद करना है। यद्यपि नमस्तस्यै धर्मात्मा गच्छाम्यहं जगदीश्वरः नमस्कारः गणेशः सदैव। तो यह कौन सा संधि है? अब तो एक एक करके देखते हैं। यद्यपि, यदि जोड़ अपि, यद्यपि, यदि जोड़ अपि, यद्यपि हो गया। दूसरा है नमस्तस्यै, नमः जोड़ तस्यै, विसर्ग संधि। यह कौन संधि है? विसर्ग संधि। धर्मात्मा, धर्म जोड़ आत्मा। यहाँ क्या हो रहा है? देखिए वहाँ पर आकार हो गया, तो पहले हम बता चुके हैं कि इसमें क्या हो रहा है, दीर्घ हो रहा है। धर्मात्मा दीर्घ संधि। गच्छामि अहम, गच्छामि जोड़ अहम, गच्छाम्यहम, यण संधि। जगत ईश्वरः, जगदीश्वरः, जगत हलंत है त, इसलिए व्यंजन संधि। नमः कारः नमस्कार, नमःकारः नमस्कार। यह हो गया आपका विसर्ग संधि। गणेशः, गण जोड़ ईशः, यहाँ गुण हो रहा है। यहाँ क्या हो रहा है? अ जोड़ ई बराबर ए, इसे कहते हैं गुण संधि। सदा जोड़ एव, सदैव। यहाँ वृद्धि, जहाँ ए और ओ हो वह हो जाएगा गुण संधि, जहाँ ऐ और औ हो वहाँ पर हो जाएगा आपका वृद्धि संधि। तो बच्चों, हम लोग प्रथम पाठ वंदना देख रहे थे, पढ़ रहे थे। सप्तम वर्ग का पहला पाठ अमृता भाग दो का वंदना है। वंदना क्या है और वंदना क्यों किया जाता है? तो किसी कार्य को आरंभ करने से पहले हम लोग वंदना करते हैं। वंदना इसलिए किया जाता है कि कार्य जो हमारा है वह सुचारू रूप से संपन्न हो, कार्य में विघ्न न आए। और इसलिए कहीं-कहीं तो हमारे शास्त्रों पुराणों में प्रथम में भी वंदना है और मध्य में भी वंदना है, और कहने का मतलब है कि अंत में भी दिया गया है। लेकिन हमारे पाठ्य पुस्तक में प्रथम पाठ में ही वंदना दिया गया है। हम अपने ईश्वर को वंदना करते हैं, किस लिए करते हैं कि हाँ, जो इस संसार के रचना करने वाले प्रभु हैं, जो पालन करने वाले हैं और जो विनाश करने वाले हैं, अर्थात इस संसार को जन्म देने वाले, पालन करने वाले एवं विनाश करने वाले, ऐसे हमारे शिव, हमारे मंगल, हमारे परमात्मा हैं, उनको प्रणाम करते हैं, उनको नमस्कार करते हैं और ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि जो, जो भी कार्य हो वह अच्छी तरह से हो। यदि ईश्वर हम पर खुश हैं, उनकी कृपा है, तो वे हमें धन संपत्ति, सुख समृद्धि सभी प्रदान कर सकते हैं। लेकिन यदि इसके विपरीत वे कुपित हो जाएं तो उनके कोप का भाजन बनना पड़ता है और विपत्ति मोल लेना पड़ता है। इसलिए मनुष्य को चाहिए कि अपना कर्म, अपना व्यवहार अच्छा रखें। तो बच्चों, हम लोग अपने कर्म से किसी को कष्ट न पहुंचाएं। यदि हम किसी को कष्ट नहीं पहुंचाते हैं तो भगवान सदा हम पर कृपा बनाए रखेंगे।
और किसी को यदि हम दुख देते हैं, कष्ट देते हैं, तो हम कोप का भाजन होते हैं। इसलिए किसी बच्चा किसी को तंग न करें, जहाँ तक हो सहायता करें। कहा गया है परोपकाराय पुण्याय पापाय परपीडनम। परोपकार से बढ़ के कोई पुण्य नहीं है और दूसरे के कष्ट देने के समान कोई पाप नहीं है। तो इस तरह से हम लोग पाठ में देखें कि ईश्वर का कृपा का पात्र हमें होना चाहिए। उसके बाद यदि हम उनके कृपा के पात्र होते हैं तो हमें ज्ञान, धन, तप, बुद्धि, फल सब इत्यादि हम लोगों को प्राप्त होता है। और ईश्वर को, उस परमात्मा को, उस मंगल देने वाले को हम लोग बारंबार नमस्कार करते हैं। पाठ के बाद हम लोग भावार्थ देखें कि चौथी विभक्ति में शिवाय, विशालाय, इस तरह से जो है वह चतुर्थी विभक्ति संप्रदान है, जिसके साथ हम लोग लगाते हैं शिवाय नमः, शिवाय नमः, गणेशाय नमः। यदि द्वितीय विभक्ति होती है मातरम नमामि, मातरम नमामि। उसके बाद भावार्थ के बाद हम लोग व्याकरण भाग में देखें संधि, यन संधि, दीर्घ संधि, वृद्धि संधि और लकार, लट लकार, लंग लकार, गम धातु, बहुत सारे धातु का परिचय हुआ। उसके बाद हम लोग प्रश्नोत्तरी में रिक्त स्थानों को पूर्ति करें, किस तरह से रिक्त स्थान को पूर्ति करना है, किस तरह से प्रश्न का उत्तर देना है। प्रश्नात्मक शब्द के बाद देखते हैं कि प्रश्नवाचक चिन्ह होता है, अजीब ही उसका उत्तर हम लोग देते हैं तो वह पूर्ण विराम में बदल जाता है। इस बात को हम लोग ध्यान रखेंगे। फिर देखते हैं कि सुमेलित करना, किससे कैसे मिलाएं, किसका उल्टा क्या है, संपत्ति है तो विपत्ति है, दुख है तो सुख है, सत्य है तो मिथ्या है। इस तरह से हम लोग सुमेलित करके वाक्य को बनाए, मिलान किए कि कौन किसका होता है। उसके बाद SANSKRIT में अनुवाद किए, जिसमें देखे कि सह, तौ, ते, त्वम, जुआम, जुयम के साथ किस तरह का शब्द का प्रयोग होता है। जैसे सह पठति, तौ पठतः, ते पठन्ति, त्वं पठसि, जुआम पठथः, यूयं पठत, अहं पठामि, आवाम पठावः और वयं पठामः। इस तरह से इसका प्रयोग हुआ। और बहुत सारे इसमें अनुवाद है, प्रश्न है, वो हम आशा करते हैं कि आप लोग अच्छी तरह से इसका अभ्यास करते रहेंगे और इसमें जो आपको श्लोक आया है उसको अध्ययन करेंगे, वाचन करेंगे और अर्थ को समझेंगे। अर्थ जहाँ आप लोग को थोड़ा बहुत दिक्कत होगा वो भावार्थ देखकर कर लेंगे। प्रश्न तो उम्मीद करते हैं, आशा करते हैं कि आप लोग बना ही लेंगे। जिस तरह से मन लगाकर आप लोग अध्ययन किए हैं, तो इसी आशा के साथ हम इस वर्ग कक्ष को, को समापन करते हैं और मिलते हैं अगले वर्ग कक्ष में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।